मुझा जा रहा है तो सावन के स्पावन महिने में हम जा रहा है राओ बाइपास से करीब 30 मिनिट और 3 इमली से 15 मिट की दुरी पर इस्थित इंदोर का सबसे प्राचिन मंदिर कहा जाता है कि यह मंदिर करीब 1000 साल पुराना है तो आई है चलते हैं कर लेते हैं दर्शन तो गैस जैसे ही हम नेमावर रोड पोस्ते हैं हमें कुछ इस तरीके का बेउड देखने को मिल जाता है और हम थोड़ा से आगे जाने पर हम पहुत जाते हैं भगवान भोलेनात के गुटकेश्वर महादेव मंदिर जो की देव गुराड़या में है यह मंदिर इंदोर के प पहले यह मंदिर इस्थापित किया गया है और इस मंदिर को गरूड तीर्थ भी कहा जाता है तो दोस्तों जैसे हम अंदर की तरफ जाते हैं तो हमें मंदिर प्रांगण का एक भविशरूप देखने को मिलता है और आप यहां देख सकते हैं कि यहां पर चार कुंड बने कुंड आपस में एक दूसरे से Connected है जिसकारेंट से यहां जो पानी का इस्थर है वो चार कुंडों में बिल्कूल समान रहता है और अगर आप देखेंगे तो यहां चार कुंडों के बीच में आपको एक मंदिर देखने को मिलता है यहां पर एक मंदिर बनावा है जहां प भी मुर्तिद आपको देखने को मिल जाती है तो आईए फिर चलते हैं हम आगे की और और कर लेते हैं भगवान भोले नाद हमारे गुटकेश्वर महादेव के दर्शन तो यहाँ सबसे पहले आपको इस तरीके से यहाँ गेट देखने को मिल जाता है और गेट काफी बड़ा है और काफी भव्य गेट बना हुआ है यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो गेट के एक और आपको बजरंग बली जी विराजमान दिखेंगे और गेट की दूसरी और आप देखेंगे तो गणेश जी विराजमान है यहाँ पर और यहां बीच में आप दिखेंगे तो नंदी महराज बेटे हुए हैं काफी ज़्यादा सुन्दर न जा रहा है यहां का और साथ ही में यहां पर सामने की साइड आपको दिखने को मिल जाता है कुंड बना हुआ है यह कुंड जो है वो प्राक्रतिक पानी से ही भरा जाता है मतलब मेनवली कोई नहीं भरता यहां पर यह पहाड़ों से या बारिश के पानी से ही भरता है और इसके अलावा कोई अन्य जल इस तुरोत यहां पर नहीं है जिससे यह भरे और तो आईए अब हम चलते हैं अंदर क कर लेते हैं बाबा घुटकेश और महादेव के दर्शन इस मंदिर को गरूर तिर्थवी कहा जाता है क्योंकि भगवान विश्णु के जो वहान है वो गरून है और गरून जी ने यहां पर तपस्या की थी और इस तपस्या से खुश होकर भगवान भुलेनात ने उनको दर दर्शन दिये थे और दर्शन के बाद वह वहीं पिंडी रूप में इस्थापित हुए थे इसलिए इसे गरूर तिर्थवी कहा जाता है जैसे ही हम मंदिर के अंदर पोस्ते हैं तो काफी ज़्यादा भीड़ देखने को मिलते हैं हमें और साथ ही में हम कर लेते हैं फिर भ दोले नात को दर्शन कर उनको नमन कर उनके उपर एक लोटा जल चड़ा कर उनके दर्शन कर उनसे प्राधना की और माना जाता है कि यहां पर हर मनोकामना पूर्ण होती है जो भी शर्दालू यहां आते हैं अपने दिल में कुछ भी कामना लेकर आते हैं और वह मनोकामना जरूर पूरी होती है तो हमने चड़ाया बावापल जर और कर लिए दर्शन और अब हम चलते हैं बाहर की और देख लेते हैं आसपास की जगा को यहां पर सावन महिने में काफी जाता मात्रा में श्रत्दालू गण आते हैं और दर्शन करते हैं यहां पर भीड़ लगी लाइक और कमेंट से जरूर बताएं और कमेंट में ओम नमस्वाई जलूर लिखें तो मिलते हैं हमारे नेक्स वीडियो में जबता के लिए बावाई